Hi everyone, welcome and welcome back to my YouTube channel. आज मैं बनाऊँगी खूब सारी रंग बिरंगी सब्जियाँ। मेरा मतलब है मैं बनाने जा रही हूँ मिक्स वेज, जो कि बहुत ही यमी होने वाली है। पहले मैंने सोचा था इसे मैं deep fry करके अच्छे से फिर बनाऊँगी, फिर मैंने सोचा नहीं यार, बहुत ज़्यादा ऑयल खाने से भी ना मतलब अच्छा नहीं है, कभी कभी तो चलता है लेकिन रोज़ नहीं। तो मैंने कम ऑयल लिया और यहाँ पे सबसे पहले मैंने आलू डाल दिए हैं। इसको मैं फ्राई कर लूँगी अच्छे से और आलू को हम फ्राई करेंगे दो से तीन मिनट और साथ ही गोभी भी डाल दी है, क्योंकि गोभी को भी थोड़ा टाइम लग जाता है पकने में। सिर्फ और सिर्फ मैं शिमला मिर्च छोड़ दूँगी क्योंकि वो पूरी हलवा हो जाएगी अगर मैं फ्राई करूँगी तो उसको। बाकी कम तेल में मैं इसको मिक्स करके इस तरीके से चला लूँगी पहले एक मिनट तक और हाई फ्लेम पे इसको चलाऊँगी ताकि इसका हल्का हल्का सा ना कलर चेंज हो जाए। उसके बाद मैं हल्का नमक डाल दूँगी आधा चम्मच के बराबर और फिर मिक्स करके इसको कम गैस पे छोड़ दूँगी इस तरीके से।
तो मैंने कम से कम एक से दो मिनट के लिए आलू, गाजर और गोभी को पकाया। उसके बाद मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ शिमला मिर्च और इसको भी मैं फ्राई कर लूँगी, हाई फ्लेम पे करूँगी इसको मैं, और क्योंकि ये फटाफट से ही गल जाएगी तो इसको सिर्फ हाई फ्लेम पे हमें मतलब थोड़ा सा कलर चेंज करते हैं ना, जैसे लगता है कि हाँ थोड़ा तल गया उस टाइप का कर लेंगे। और उसके बाद लगा दूँगी ढक्कन और फिर लूँगी मैं यहाँ पे मटर, जो कि फ्रोज़न मटर है, ऑलरेडी वो पूरा गले हुए ही रहते हैं, तो कुछ दो से तीन मिनट ही लगते हैं उसे कुक होने में, ज़्यादा टाइम नहीं लेता है। तो ये सारी सब्जियाँ साथ में ही अब मैं यहाँ पे मतलब ढक्कन लगा के पका लूँगी तीन से चार मिनट, क्योंकि ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट तक तो आलू, गाजर, गोभी सभी पक चुका है। तो दो से तीन मिनट के लिए मैंने ढक्कन लगाया, ढक्कन बीच में बिल्कुल भी नहीं खोला है मैंने। अब चला लेंगे तो यहाँ पे ना सब्जी अच्छे से हो गई है। और मैं फिर तेज़ गैस पे इसको चला रही थी ताकि जो आलू और गोभी का कलर है ना थोड़ा सा चेंज हो जाए, हल्का रेड रेड हो जाए। तो उसके बाद हम मैं निकाल लूँगी यहाँ पे प्लेट में सारी सब्जियों को, और जो तेल बचेगा उसी तेल में मैं फ्राई कर लूँगी थोड़ा सा पनीर। जितना भी आपके पास पनीर है या आप डालना चाहते हैं उतना ही पनीर आप डाल लीजिए। और इसको हल्का सा फ्राई करेंगे हम, मैं बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करती, नहीं तो ये टाइट हो जाता है, मुझे अच्छा नहीं लगता खाने में। और थोड़ा तेल ऐड करेंगे एक चम्मच के बराबर ताकि प्याज को हम भून पाएँ। तो तेल में मैंने ऐड कर दिया है यहाँ पे फाइनली चॉप जो प्याज मैंने रखा हुआ था वो, और अब इसको मैं अच्छे से भून लूँगी और साथ में ही मैं ऐड कर दूँगी इसके जिंजर गार्लिक का पेस्ट। अगर आपके पास पेस्ट नहीं है तो आप घर में जो लहसुन अदरक है उसको भी आप डाल सकते हैं ग्रेट करके। तो अच्छे से इसको भुनना पड़ेगा अभी, क्योंकि ये बाज़ार का है, थोड़ा सा इसका अलग सा स्मेल आता है। तो इसको मैं अच्छे से भूनूंगी और डाल लूँगी लाल मिर्च, हल्दी, ताकि कलर अच्छा आए। मैं प्याज डालने के टाइम पे ही लाल मिर्च डाल देती हूँ कलर के लिए। और ये स्पाइसी नहीं होती है ज़्यादा, कश्मीरी लाल मिर्च है तो ये सिर्फ कलर देती है, थोड़ी ही मिर्ची लगती है। और उसके बाद मैं डाल दूँगी भुनने के बाद यहाँ पे टमाटर की प्यूरी जो मैंने बनाई थी।
और इसमें थोड़ा पानी ऐड कर दूँगी अच्छे से भुनने के लिए। और मसालों में अब ऐड होगा यहाँ पे धनिया पाउडर, डेढ़ से दो चम्मच के बराबर। ये दो छोटे चम्मच है और आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ पे गरम मसाला और आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ पे नमक डाला है, क्योंकि नमक मैंने पहले भी सब्जी में डाल दिया था। अब इसे ढक्कन लगा के कम से कम हम चार से पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे और थोड़ा पानी भी ऐड कर दिया था मैंने इसमें ताकि तला ना लगे। और ये पूरी तरीके से पक गया है और तेल तो छोड़ा हुआ नहीं समझ आएगा क्योंकि तेल बहुत कम था इसमें, बट ये ऑलमोस्ट पक चुका है। तो अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी यहाँ पे सारी सब्जियाँ जो हमने फ्राई की थी और उसके बाद अब यहाँ पे मैं इसको मिक्स करूँगी अच्छे से। और साथ ही में मैं डाल रही हूँ ये फ्राई किया हुआ पनीर, ताकि ये और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाए। इसमें डाल के थोड़ी देर के लिए पका लेंगे हम इसको एक से दो मिनट के लिए। सारी सब्जियाँ पकी हुई है, बट ये थोड़ा पानी जो है इसको सुखाना ज़रूरी है, तो दो से तीन मिनट लगेंगे, ये भी सूख जाएगा। उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी धनिया पत्ता, ताकि इसका भी अच्छा सा फ्लेवर आए निकल के। और ढक्कन लगा के इसको दो तीन मिनट के लिए हम ऐसे ही छोड़ देंगे और खोलना नहीं है आपको। और ये पूरी तरीके से पक चुकी है। इसका थोड़ा पानी बचा है जो कि मैं बिल्कुल सुखाने वाली नहीं हूँ, नहीं तो बाद में क्या होता है, सब्जी अगर एक दो घंटे रखी रहती है ना तो उसके बाद पूरी सूखी हुई सी सब्जी लगती है, खाने का मन नहीं करता है। तो ये सब्जी जैसी है वैसी की वैसी रहे, उसके लिए जो थोड़ा सा आपको ग्रेवी टाइप दिख रहा है ना, ये ऐसे ही छोड़ना पड़ेगा। और यहाँ पे मैंने कर दिया गैस बंद। ऊपर से थोड़ा सा जो मैं धनिया पत्ता बचाती हूँ हमेशा की तरह वो मैंने डाल दिया है और लगा देंगे ढक्कन। बस रेडी है हमारी सब्जी। और फटाफट से मैं बना लूँगी इसके साथ रोटियाँ, उसके बाद हो जाऊँगी मैं फ्री। तो चलो बस आज के लिए इतना ही वीडियो में, और 10 मिनट बाद खाना खाऊंगी। और मेरे हस्बैंड बोल रहे हैं बहुत हो गया काम, अब आ जाओ खाना लेके, भूख लगी है। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.